नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, उत्तराखंड सहायक अध्यापक एलटी भर्ती को लेकर अपडेट आ चुकी है और आज की इस वीडियो में ये जानेंगे कि जो एलटी की पोस्ट हैं वो कितने पदों पर यहाँ पर भर्तियाँ ली जाएंगी, कब ली जाएंगी और कितने विषयों के यहाँ पर पोस्ट शामिल किए गए हैं। ये सारी जानकारी आज के वीडियो में देखेंगे और इसमें ये भी जानेंगे कि जो टीईटी की अनिवार्यता की बात कही जा रही थी उसको लेकर यहाँ पर क्या टीईटी अनिवार्य होगा या नहीं होगा, ये जानेंगे। इसके अलावा आपके द्वारा कुछ सवाल पूछे गए थे इसी पोस्ट को लेकर, तो उन सवालों के जवाब भी आज के इस वीडियो में मैं दूंगा। तो जितने भी कमेंट्स आए थे उनके जवाब देने की कोशिश की जाएगी यहाँ पर, तो वीडियो में बने रहिए और अगर आप अभी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलिए देख लेते हैं कि जो अपडेट आई है एलटी के लिए वो क्या, उसमें क्या कहा गया। तो इसमें एलटी भर्ती प्रक्रिया शुरू होने की बात की गई है। इसमें कहा गया है कि एलटी के 1200 पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया अगले सप्ताह शुरू होने जा रही है। तो इसमें साफ-साफ कह दिया गया है, इसमें कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं है, ये अगले सप्ताह शुरू होने जा रहा है और ऐसा किसी और ने नहीं, आयोग के सचिव ने कहा है, uksssc सचिव ने ऐसा कहा है। तो राज्य में 2016 के बाद एलटी शिक्षकों की भर्ती होने जा रही है। शिक्षा विभाग ने रिक्त पद अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को उपलब्ध करा दिए हैं। तो ये जो एलटी के पोस्ट हैं वो uksssc द्वारा जारी किए जाएंगे और इसको लेकर जो शिक्षा विभाग है उनकी तरफ से ये जो रिक्त पद है वो uksssc आयोग को यहाँ पर दिए जा चुके हैं। इसके अलावा वहीं आयोग ने इसे ऑफलाइन माध्यम से ही कराने की बात कही है, यानी कि ऑफलाइन माध्यम से इसे कराया जाएगा। पहले आयोग ने कुछ पदों को लेकर यहाँ पर कहा था कि ये ऑनलाइन लिए जाएंगे, लेकिन एलटी की जो भर्ती होगी वो ऑफलाइन होगी। तो आयोग के सचिव संतोष बडोनी के मुताबिक इस सप्ताह आयोग का दफ्तर दफ्तर रायपुर के नए भवन में शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आयोग का दफ्तर भी शिफ्ट हो रहा है इसी सप्ताह और अगले सप्ताह एलटी के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करा दी जाएगी। तो यहाँ पर जो सचिव है उन्होंने ही बताया ये, उन उनके द्वारा ये जानकारी दी गई है कि जो अगले सप्ताह इसके लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करा दी जाएगी। और इसके लिए पहले भी अपडेट्स आई थी कुछ, और इसमें कहा गया था कि अगस्त के दूसरे या तीसरे हफ्ते से इसके लिए आवेदन शुरू किया जाएगा और ऐसी बात सामने आ रही है। और इस साल ये सबसे बड़ी परीक्षा होगी क्योंकि इसमें 27 विषयों की परीक्षा होनी है। तो लगभग इसमें सारे विषय शामिल किए गए हैं। आपको बता दूं कि इससे पहले जो uksssc है, एक पोस्ट आई थी जो एलटी के लिए ही थी और उसमें कुल 10 से 12 विषयों के लिए ही आवेदन दिया गया था। लेकिन ये अच्छी बात है कि यहाँ पर इस बार 27 विषयों की परीक्षा होनी है। इसके अलावा यहाँ पर आवेदकों की संख्या भी एक लाख से अधिक होने की संभावना है, जो कि जाहिर सी बात है, चूँकि 1200 से अधिक पद हैं तो मिनिमम इतने आवेदन यहाँ पर आएंगे। इसीलिए ये परीक्षा परंपरागत यानी कि ऑफलाइन ही कराई जाएगी। और हालांकि यहाँ पर ये भी कहा गया है कि जो परीक्षा है वो कोरोना के हालात सामान्य होने पर ही आयोजित हो पाएंगे। तो देखते हैं इसके लिए जो फाइनल अपडेट है वो क्या आती है। लेकिन यहाँ कहा गया है कि जो अगले हफ्ता हफ्ते यहाँ पर इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जो कि एक अच्छी बात है। और जो बाकी की परीक्षाएं हैं, जो भी ग्रुप सी की परीक्षाएं होंगी वो ऑनलाइन ही यहाँ पर की जाएंगी, तो ये भी यहाँ पर कहा गया है। तो ये थी पूरी अपडेट। यहाँ पर 1200 पद हैं, सत्ताईस विषयों पर यहाँ पर सत्ताईस विषयों पर यहाँ पर जो है पोस्ट आएंगे। तो ये थी पूरी अपडेट। इसके अलावा आप देख लेते हैं आपके जो डाउट्स हैं वो क्या क्या हैं इसमें। तो यहाँ पर दिनेश आर्य द्वारा ये पूछा गया था कि मैंने नायोस से टेंथ और ट्वेल्थ ट्वेल्थ किया है और एचएनबी से बीए और बीएड किया है, क्या मैं एलटी का पात्र हूँ? तो जी हाँ, बिल्कुल आप एलटी के पात्र हैं और अगर आपने नायोस से टेंथ और ट्वेल्थ भी किया है तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। और चूँकि आपने एचएनबी से बीए और बीएड भी किया है तो आप इसके लिए आवेदन बिल्कुल कर पाएंगे। अगला कमेंट देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगला जो कमेंट पूछा गया है, वहाँ सवाल पूछा गया है, वो पूछा गया अंकुर मित्तल मैथ्स मैथ द्वारा। तो यहाँ पर टीईटी पास होना ज़रूरी है क्या, ये सवाल पूछा गया है। तो मैं आपको बता दूँ, टीईटी पास होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ऐसा क्यों? कई लोग ये कह रहे हैं कि जो नई शिक्षा नीति आई है उसमें टीईटी पास होना ज़रूरी अनिवार्य कर दिया गया है। तो बिल्कुल ऐसा सही है कि टीईटी पास होना अनिवार्य है शिक्षक भर्तियों में, लेकिन ये जो अनिवार्यता है वो अभी लागू नहीं हुई है और ये ज़रूरी नहीं है कि एकदम से लागू हो जाए, इसमें कुछ साल लगेंगे। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, टीईटी पास होना ज़रूरी नहीं है। और मैं यहाँ आपको पिछले साल की जो एक वैकेंसी आई थी एलटी को लेकर, उसमें भी दिखा देता हूँ कि उसमें जो अनिवार्यता है वो क्या थी। तो दोस्तों जो प्रीवियस नोटिफिकेशन था एलटी का, उसमें ये कहा गया था कि सब मान लीजिए आपका सब्जेक्ट साइंस है, तो उसमें जो अनिवार्य अर्हता की बात की गई थी वो की गई थी भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से या तो किसी भी साइंस के सब्जेक्ट से, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, इन विषयों में आपके पास स्नातक की उपाधि होनी चाहिए। तो जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है सिर्फ ये मांगी गई थी। और अगर आपके पास स्नातक की उपाधि नहीं है तो किसी राजकीय या सरकार से मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान से एलटी डिप्लोमा या विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से बीएड की उपाधि। तो यहाँ पर ये दो चॉइस दिए गए थे आपको, ठीक है। और दूसरे चॉइस में एक अथवा करके दिया गया था और अथवा में ये दिया गया था कि एनसीईआरटी के क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान से चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स बीएससी ईएड, जिसमें कि रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान के साथ उत्तीर्ण किया हो। अगर आपने इंटीग्रेटेड कोर्स किया है तो आपको यहाँ पर टीईटी उत्तीर्ण होना चाहिए, ऐसा कहा गया था पिछले साल के नोटिफिकेशन में। हालांकि इस साल ऐसा जो भी नोटिफिकेशन आएगी वो आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर ये नहीं कहा गया है, जो पहली अनिवार्य अर्हता है उसमें ये कहा गया है कि आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए जिस भी सब्जेक्ट से आप यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं। तो टीईटी की अनिवार्यता की बात सिर्फ और सिर्फ इंटीग्रेटेड कोर्स के लिए कही गई है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है माया जोशी द्वारा और इन्होंने पूछा है कि क्या एसएसटी सब्जेक्ट की पोस्ट नहीं आएगी। तो मैं आपको बता दूं, इससे पहले जो वैकेंसी आई, नोटिफिकेशन जारी किया गया था प्रीवियस ईयर में कुछ सालों पहले, उसमें बारह विषयों की के नोटिफिकेशन जारी किए गए थे और उसमें एसएसटी नहीं था। लेकिन सत्ताईस विषयों में श्योरिटी के साथ तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन इसमें एसएसटी ज़रूर शामिल होगा, क्योंकि जो बारह विषय हैं, दस से बारह विषयों पर इस इससे पहले नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें काफ़ी सारे सब्जेक्ट थे और अगर सत्ताईस पद विषयों पर ये पोस्ट आते हैं तो उसमें एसएसटी ज़रूर रहेगा। तो एसएसटी ज़रूर रहेगा, आप इसके लिए सोचने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, और नोटिफिकेशन जल्द ही आ जाएगा तो उसमें आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है राकेश प्रजापति द्वारा और इन्होंने भी सेम क्वेश्चन पूछा है कि सोशल साइंस की पोस्ट नहीं है क्या। तो बिल्कुल इस बार इसके आने की पूरी संभावना है। अगला देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है ममता रावत द्वारा और इन्होंने पूछा है कि जिन्होंने अभी बीएड लास्ट सेम के एग्ज़ाम दिए हैं वो भी भर सकते हैं क्या इस फॉर्म को। तो मैं आपको बता दूं, बिल्कुल भर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है और जिस सब्जेक्ट से आपने ग्रेजुएशन किया है और उसके लिए ही आप आवेदन करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बीएड की अनिवार्यता कहीं पर भी नहीं दिया गया है, ना पिछले साल के नोटिफिकेशन में, ना अभी इसके लिए कोई जो बात कही गई है, जो नई शिक्षा नीति है उसमें भी यहाँ पर टीईटी की जो बात कही जा रही थी वो भी यहाँ पर कोई क्लियर नहीं है, क्योंकि अभी ये लागू नहीं हुआ है और स्टेट स्टेट लेवल पर यानी कि राज्य स्तर पर इसको लागू नहीं किया गया है अभी तक। तो बीएड अगर आपने नहीं किया है और यहाँ पर आपने लास्ट टाइम के एग्ज़ाम दे दिए हैं तो बिल्कुल आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो बिल्कुल इसके लिए आप आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों ये थी अपडेट, और इसी तरह की सभी अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस करें और अपने डाउट्स पूछने के लिए कमेंट ज़रूर करें। आपके कमेंट का जल्द से जल्द आंसर करने का यहाँ पर प्रयास किया जाएगा। तो तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।